मद्य प्रदेश के धार जिले में लगातार हो रही लूट दकैती और चोरी की घटनाओं पर अंकुष्च लगाने के लिए पुलिस लगातार अभियान चला रही है वही धार S.P. आदिते परताप सिंग के निर्देशन में चलाई जा रही मुहीम में लगातार सफलता मिलती ही जा रही है तो वही जीले में लूटेरो और डकैतों में हडकम मच गया है आपको बता दे कि टांडा पुलिस और धार क्राइम ब्रांच की सनिक्त कारेवाई में तीन ऐसी आरोपियों को धरदवोचा गया जो पूर में डकैती वर चोरी जैसी घटनाओं को अंजाम दे चुके थे जिनके पास से लूची गई नगदी, मोबाईल, समान और मोटर साइकल भी बरामत की गई है मुखबीर की सुचना के अधार पर पुलिस ने दविश देकर रास्ते में खड़े आरोपी भारत कमलेश वस संजी को टांडा थाना लाया गया पुलिस जब उनसे सक्ती से पूस्ताज की गई तो उन्होंने पूर में की गई चोरी लूट डकैतियों का भी खुलासा किया फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर जान शुरू कर दी है पुलिस ने मामले को पुलिस द्वारा पुलिस द्वारा अरेस्ट किया गया इसके गनीवेज अगमस्टा गया था रिसमें से रह तीह चाहर रुटी सब्सक्रादी खुआ हम में और अगर कने धिलहाल पुलिस द्वारा अर ने जन्मे एक अपाधि बेन अपाधि जन्नु है इसके चल्गें ड़कवा में स्थाई ओन कृदोने मामले है जबिदी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रिडिबल मारिज पैलेस राजगराना इन फानेस्ट बैंक्वेट आल जोती गार्डन वोल्ड ग्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंदिशिन, लुश ग्रीन लॉण्स, शेट अफ अफ लाइट लाइटनेंग, एसे ही लेटेस को पाने के लिए बैल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्यवाद